आप मानते हैं कि 2020 में ब्रह्मर्षि समाज राष्ट्रीय जनता दल के साथ गया?
नहीं, दिग्भ्रमित हुआ, राष्ट्रीय जनता दल के साथ गया।
किसने दिग्भ्रमित किया? क्या चिराग पासवान वो बड़े कारण थे अकेले लड़कर?
अब वैसे लोग भी एकदम बंडी टाइट करके कि अब हम कल मुख्यमंत्री का शपथ ले लेंगे, मुख्यमंत्री का ओथ ले लेंगे, ये तभी हुआ जब इस तरह की भूल हुई। उसका परिणाम क्या हुआ? परिणाम यह हुआ कि नीतीश जी कमज़ोर हुए, और नीतीश जी कमज़ोर हुए तो बिहार कमज़ोर हो गया।
हम्म
देखिए, उपेंद्र कुशवाहा जी एक बहुत मंझे हुए राजनीतिज्ञ हैं, और अब राजनीति में ऐसे बहुत कम लोग मिलेंगे आपको जो स्वयं से ऊपर हटकर और एक जमात के लिए सोचें।
हम्म हम्म।
अब ऐसी संख्या बहुत कम है। नीतीश कुमार जी के मंत्रिमंडल में एक समय में महाचंद्र प्रसाद सिंह, ललन सिंह जी, विजय चौधरी जी, तीन तीन भूमिहार मंत्री थे।
अब लग रहा है कि 25 में कोई लड़ाई नहीं होगी।
नहीं, क्यों नहीं लड़ाई होगी? कौन बोलता है कि नहीं लड़ाई होगी? लड़ाई तो हर वक्त होती है, बिल्कुल लड़ाई है, क्यों नहीं लड़ाई है?
है लड़ाई, मानते हैं आप?
विपक्ष है और पक्ष है, क्यों बना है?
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए, अगले साल विधानसभा 2025 का चुनाव होना है, लेकिन उससे पहले बिहार की राजनीति में इन दिनों सुगबुगाहट काफ़ी ज़्यादा तेज देखने को मिल रही है। लोकसभा चुनाव की समाप्ति के बाद जेडीयू, बीजेपी, राजद के साथ ही अन्य राजनीतिक पार्टियों में भी हलचल काफ़ी ज़्यादा तेज है। लेकिन वहीं कई ऐसे नेता भी हैं जो अब कभी दूसरे पार्टी में थे तो अब किसी और पार्टी में नजर आ रहे हैं। आज जनता दल यूनाइटेड का दामन थामा है इंजीनियर शम्भुनाथ सिन्हा ने। आपको बता दें कि जब समता पार्टी बनी थी तो उसके फाउंडर जनरल सेक्रेटरी थे, वो जनरल सेक्रेटरी जो कि उपेंद्र कुशवाहा भी थे। कुछ समय पहले जब उपेंद्र कुशवाहा ने अभी हाल ही में नई पार्टी बनाई तो उस पार्टी में भी उपेंद्र कुशवाहा के मजबूत साथी थे, लेकिन लोकसभा चुनाव के समय इन्होंने उपेंद्र कुशवाहा का साथ छोड़ दिया था। लेकिन आज जनता दल यूनाइटेड में शामिल हो गए हैं। लेकिन शामिल होने के साथ ही जिस तरीके की बात उन्होंने कही है आज, उसके बाद बिहार की राजनीति में कई तरह की चर्चाएं भी हो रही हैं। हम जुड़ेंगे सीधे शम्भुनाथ सिन्हा जी से, बात करेंगे इनकी राजनीति को लेकर और आगे आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर। सबसे पहला सवाल तो आपसे यही है, क्या हुआ उपेंद्र कुशवाहा जी के साथ कि उनको छोड़ दिया और अब नीतीश कुमार जी के पास चले गए हैं?
नहीं, उपेंद्र कुशवाहा जी को छोड़े हुए एक अरसा हो गया और मैं काफ़ी दिनों से आ, किसी पार्टी में नहीं था। यद्यपि मैं जनता दल यू में नहीं था, फिर भी लोकसभा चुनाव में व्यक्तिगत कारणों से भी और नीतीश जी के प्रति एक थोड़ी हमारी कमजोरी रही है शुरू से, उस नाते भी हमने जनता दल यू को पूरा अपना जितना बन सकता था हमने समर्थन दिया।
हम्म।
अब जदयू नेतृत्व को ऐसा महसूस हुआ कि मुझे घर वापसी करनी चाहिए, तो आज घर वापसी हुई है।
हम्म। इसमें बहुत से राजनीतिक विचार भी जुड़ेंगे, बहुत सी कयास भी लगेंगे। सवाल यह है कि आपने जो पार्टी ज्वाइन की है जनता दल यूनाइटेड, वो गठबंधन में है एनडीए के, उपेंद्र कुशवाहा भी गठबंधन में है एनडीए के, तो उपेंद्र कुशवाहा को छोड़कर nitishkumar के पास जाने का क्या कारण है?
नहीं, फिर मैं आपको स्पष्ट करना चाहता हूँ, मैं उपेंद्र कुशवाहा को छोड़ के नहीं आया हूँ।
हम्म।
उपेंद्र कुशवाहा जी को छोड़े हुए मुझे छः महीना से ज़्यादा हो गया।
पार्टी में आप राष्ट्रीय महासचिव के पद पर थे।
जी हाँ, बिल्कुल। उसके बाद हम स्वामी सहजानंद सरस्वती विचार केंद्र के बैनर पर पूरे बिहार में हम लोगों ने मिलकर जनता दल यू या अथवा इनके सहयोगी विचारधारा के साथ हम लोगों ने काम किया था। तो अब उपेंद्र कुशवाहा जी के खिलाफ हम जनता दल यू में आए हैं, ऐसी बात नहीं है। और निश्चित रूप से उपेंद्र कुशवाहा जी भी अभी हम ही लोग के गठबंधन में, इसी पार्टी के गठबंधन में हैं, तो हम एक दूसरे के सहयोगी ही हैं, कोई दुश्मन नहीं है।
नहीं, लेकिन जब पार्टी छोड़ी थी तब आपने कहा था कि उस पार्टी में कोई पॉलिटिकल काम नहीं होता है, गिरोह चल रहा है। ये बात तो आप ही की है।
मैंने ऐसी बात नहीं कही थी। मैंने कहा कि हमारे जैसे लोग वहाँ थोड़ा असहज हो गए हैं निश्चित रूप से।
हम्म।
आ,
कारण तो होगा असहज होने का कुछ। क्या आपकी सुनी नहीं जाती थी या उपेंद्र कुशवाहा केवल अपनी बात मानते, अपने ही काम करते थे, अपने लिए करते थे, ज़्यादा महत्वाकांक्षा में जी रहे हैं, क्योंकि दूसरे को तो उस पार्टी में कुछ मिलता है नहीं।
देखिए, उपेंद्र कुशवाहा जी एक बहुत मंझे हुए राजनीतिज्ञ हैं और अब राजनीति में ऐसे बहुत कम लोग मिलेंगे आपको जो स्वयं से ऊपर हटकर और एक जमात के लिए सोचें।
हम्म। हम्म।
अब ऐसी संख्या बहुत कम है।
अच्छा।
फिर भी उपेंद्र कुशवाहा जी एक सुलझे हुए राजनेता हैं और हमारे मन में आज भी उनके प्रति बहुत सम्मान है, उनके प्रति सम्मान में कोई कमी नहीं है।
हम्म।
लेकिन परिस्थितियां कई बार बनती हैं, व्यक्ति न चाहते हुए भी कुछ कदम उठाता है, परिस्थितियां बनती हैं, बिगड़ती हैं।
हम्म।
उस समय मुझे लगा कि इस पार्टी में जो परिस्थिति अभी बन गई है, अब प्रदेश अध्यक्ष जी भी रमेश कुशवाहा जी थे, वो चले गए थे, तो एक समान विचारधारा के लोगों की एक जमात रहती है, तभी राजनीति आगे बढ़ती है।
हम्म। हम्म।
मुझे लगा कि वो अब इस इस पार्टी में उस तरह के लोग अब धीरे धीरे निकलते जा रहे हैं, तो हम थोड़ा असहज महसूस किए, बस यही बात है।
हम्म। तो अब उपेंद्र कुशवाहा जी को छोड़कर उस पार्टी में और कोई बड़े नेता आपको दिखाई दे रहे हैं?
सारे लोग हैं, अभी भी राष्ट्रीय कमेटी है उनकी, प्रदेश में कई नेता हैं, तो जो राष्ट्रीय कमेटी में है वो सब बड़े ही नेता हैं।
हम्म। सारे जनाधार वाले नेता तो खिसक गए।
मैं ऐसा कैसे बोलूं?
हम्म। अच्छा, रमेश कुशवाहा जी जब उपेंद्र कुशवाहा का साथ उन्होंने छोड़ा तो उनकी पत्नी को लोकसभा का टिकट मिल गया।
अब
अब आप आ गए हैं जनता दल यूनाइटेड में, तो क्या आश्वासन मिला है? क्या नीतीश कुमार जी से मुलाकात हुई? क्योंकि अगले साल विधानसभा चुनाव है।
देखिए, मुख्यमंत्री जी से अभी आपने शुरू में कहा, जब मैं समता पार्टी के निर्माण काल से जुड़ा हूँ तो निश्चित रूप से मुख्यमंत्री से हमारा बहुत गहरा संबंध रहा है, बहुत नज़दीक का, बहुत स्नेह मिला उनसे।
हम्म।
हम कभी उस तरह से दिमाग में लेकर कि हमको कहाँ से टिकट मिलेगा, हम चुनाव लड़ेंगे, कहाँ से हाउस में जाए, कभी नहीं सोचे।
हम्म।
राजनीति में हमारी एक पहचान है और मैं उस पर गर्व करता हूँ, और शायद हमारे विरोधी पार्टी के लोग भी और नेता भी यह नहीं कह सकते हैं कि शम्भुनाथ सिन्हा में किसी तरह की कोई सांगठनिक क्षमता में किसी तरह का कोई दोष है। तो लोग मुझे संगठनकर्ता के रूप में जानते हैं। तो यदि हमें कुछ मांगने की ज़रूरत होती है या महसूस होती है कहीं भी, तो मैं यही माँगता हूँ, मुझे अवसर एक ऐसा रहना चाहिए जिससे कि हम जिस पार्टी में हैं, जिस संगठन में हैं, उस संगठन को हम ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उसके साथ जोड़ सकें, जिससे उस पार्टी के नेता की स्थिति मजबूत हो। मेरा मुख्य उद्देश्य यही होता है। और इस बार भी जब मुख्यमंत्री जी ने मुझसे पूछा आप चुनाव लड़ना चाहेंगे, मैंने स्पष्ट बोला, दिशा निर्देश आपका होता है, मगर मैं, मुझे संगठन में काम करने की आदत है, मैं संगठन में काम करने के लिए तैयार हूँ, ऐसे आपका जो दिशा निर्देश हो।
हम्म। हम्म। आप, आपकी तो इच्छा होगी विधानसभा चुनाव लड़ने की, क्या कोई क्षेत्र अब तक निश्चित किया है कि नहीं?
देखिए, राजनीति तो जो लोग करते हैं ठीक है, उनके मन में क्यों नहीं इच्छा रहेगी, और जिसका 40 वर्षों का इतिहास हो, राजनीतिक इतिहास हो, और कभी ईश्वर की कृपा से कोई दाग न हो, मगर अगर उसी के लिए राजनीति करना होता तो हम आज कहीं होते हाउस में।
हम्म। हम्म।
मैंने शुरू से कहा, मेरा वो प्राथमिक उद्देश्य नहीं होता है।
हम्म।
मेरा प्राथमिक उद्देश्य होता है मैं जिस पार्टी में रहूं, जिस नेता के साथ रहूं, पहले उसको मजबूत करूं। उसके बाद ये इच्छा होती है कि अवसर मिला तो चुनाव लड़ूं और सदन में जाऊं।
हम्म।
ये तो हर राजनीतिक व्यक्ति की स्वाभाविक इच्छा है। हम तो बहुत न्यूनतम स्तर स्तर पर इच्छा व्यक्त कर रहे हैं।
हम्म। अच्छा, इन दिनों बिहार की राजनीति में दो समाज की चर्चा काफ़ी ज़्यादा छिड़ गई है, Kushwaha politics, Bhumihar politics. Kushwaha politics को लेकर आपकी क्या राय है? और जिस तरीके से अशोक चौधरी ने जहानाबाद में एक बयान दे दिया, उसके बाद जदयू के अंदर ही जिस तरह से बखेरा खड़ा हो गया, उसको लेकर आपकी क्या राय है? क्योंकि आप भी उसी भूमिहार समाज से आते हैं।
अशोक चौधरी जी ने क्या बयान दिया, उस समय न मैं पार्टी में था और न उस पर मैं कोई टिप्पणी करना चाहता हूँ।
हम्म।
वो हमारे संदर्भ का चीज़ नहीं है। हाँ, आपका एक सवाल जो है उससे हमारा मतलब मतलब है, उसके प्रति हम थोड़ा ये रहते कॉन्शस रहते हैं। वो बोले भूमिहार राजनीति।
हम्म।
देखिए, भूमिहार राजनीति इस प्रदेश में एक पिछले 25-30 वर्षों से बड़ा ही महत्वपूर्ण केंद्र बिंदु के रूप में रहा है। मगर ये कभी सकारात्मक दिशा में भी रहा है तो कभी नकारात्मक दिशा में भी लोग इनको याद करते हैं। अब हम यह कहना चाहते हैं कि ब्रह्मर्षि समाज यह पिछले 15-20 वर्षों से एक साथ एकजुट होकर जो देश और प्रदेश को विकास के दौर में ले जाने वाली ताकत है, उसके पीछे खड़ा रहा है।
हम्म।
मगर दुर्भाग्य से पिछले 2020 के चुनाव में एक साजिश के तहत इस समाज के स्वामी सहजानंद सरस्वती की विचारधारा के लोगों को दिग्भ्रमित करने का काम किया लोगों ने, और एक उसका कुछ भाग दिग्भ्रमित भी हुआ।
हम्म।
उसका परिणाम क्या हुआ? परिणाम यह हुआ कि नीतीश जी कमज़ोर हुए, और नीतीश जी कमज़ोर हुए तो बिहार कमज़ोर हो गया, यह दिख रहा है।
हम्म।
अब वैसे लोग भी एकदम बंडी टाइट करके कि अब हम कल मुख्यमंत्री का शपथ ले लेंगे, मुख्यमंत्री का ओथ ले लेंगे। ये तभी हुआ जब इस तरह की भूल हुई।
हम्म।
आज हमारे ज्वाइनिंग में हम समझते हैं कि 90 प्रतिशत लोग ब्रह्मर्षि समाज के ही लोग थे और पूरे बिहार से लोग थे। आज हमने उन लोगों से भी अनुरोध किया है, जेडीयू लीडरशिप के सामने भी अनुरोध किया है कि पिछले बार की गलती को इस बार कदापि नहीं दोहराया जाए, इसका संकल्प लेना है और इसकी जिम्मेवारी वैसे कार्यकर्ताओं की है जो जिनका समाज में प्रभाव है। नहीं तो एक बार यदि यह फिर से बिहार उन्हीं हाथों में चला जाएगा तो इसको विनाश होने से कोई नहीं रोक सकता है। हालांकि इस बात की समझ लोगों में आ गई है, मैं नहीं समझता हूं कि ऐसी गलती अब दोबारा होगी। और हम लोगों ने भी तो ज्वाइन किया है, उसमें मुख्य उद्देश्य हम लोग का यही है, किसी भी तरह से इस बार ब्रह्मर्षि समाज को एकजुट करना है और पूरी तरह से nitishkumar को पूरी ताकत देनी है ताकि इस प्रदेश को, देश को कमजोर करने वाली ताकतें सर नहीं उठा सके।
हम्म। नहीं, कहाँ मतलब कि बिहार की राजनीति में तो केवल चर्चा पिछड़े, अति पिछड़े दलित की हो रही है, जातीय गणना के बाद तो और ज़्यादा बढ़ गया है, तो भूमिहारों को प्रतिनिधित्व कहाँ मिल पाएगा और कितना मिल पाएगा?
सवाल प्रतिनिधित्व का नहीं है, सवाल है कि आप किस विचारधारा को सपोर्ट करते हैं। अगर वहां भटक गए आप तो बिहार
फिर भी प्रतिनिधित्व तो चाहिए ना, सदन में अपने लोग तो होने चाहिए।
तो प्रतिनि-, प्रतिनिधित्व तो जितना nitishkumar जी ने जनता दल यू में ब्रह्मर्षि समाज का प्रतिनिधित्व दिया है, मुझे नहीं लगता है किसी पार्टी ने जिस पर, जिस पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष ब्रह्मर्षि समाज का रहा हो, जिस पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष ब्रह्मर्षि समाज का रहा हो, जिस पार्टी के मंत्रिमंडल में एक मंत्रिमंडल में तीन-तीन ब्रह्मर्षि समाज के मंत्री हों, इतनी हिम्मत हमको नहीं लगता है कि कोई दूसरा नेता करेगा।
हम्म।
मुझे याद है आज भी श्री nitishkumar जी के मंत्रिमंडल में एक समय में महाचंद्र प्रसाद सिंह, ललन सिंह जी, विजय चौधरी जी, तीन-तीन भूमिहार मंत्री थे। तो सवाल है कि इसमें नीतीश जी की कोई गलती नहीं है। अब अगर नीतीश
अब तो anantsingh जी भी वापस आ गए हैं।
कोई भी हो, नीतीश जी के तरफ से कंजूसी कभी नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म।
ये चीज़ें ब्रह्मर्षि समाज के लोगों को समझना होगा।
मतलब ब्रह्मर्षि समाज nitishkumar को ही नेता माने, अपने जात समाज में कोई उनका नेता उभर नहीं पाया है।
नहीं नहीं नहीं, ब्रह्मर्षि समाज का नेता अगर नहीं रहता तो तीन तीन कैबिनेट मिनिस्टर कैसे बनते एक मंत्रिमंडल में एक जात के? अगर उनका अपना नेता नहीं रहता तो किसी एक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कैसे बनते हैं? लेकिन जहां बिहार को नेतृत्व देने की बात आती है वहां नीतीश कुमार के सामने न कल कोई विकल्प था, न आज है, न आने वाले दिनों में कोई विकल्प रहेगा।
लेकिन आप मानते हैं कि 2020 में ब्रह्मर्षि समाज राष्ट्रीय जनता दल के साथ गया,
नहीं, दिग्भ्रमित हुआ, राष्ट्रीय जनता दल के साथ गया,
किसने दिग्भ्रमित किया? क्या चिराग पासवान वो बड़े कारण थे अकेले लड़कर?
जो भी कारण रहा हो, मगर दिग्भ्रमित हुए कुछ लोग, वो चीज़ें अब नहीं दोहराई जाएगी।
हम्म।
उसके लिए हम ब्रह्मर्षि समाज के कोई सर्वमान्य नेता नहीं हैं, लेकिन उसके प्र, नहीं, हर लोग प्रतिनिधि है उसके, अपने अपने क्षेत्रों में अपने अपने तरीके से हर लोगों की पहुंच है।
कौन है सर्वमान्य नेता आपके नज़र में? हम्म।
लेकिन
नहीं, लोग तो पलट जाते हैं ना, गठबंधन पलटने के साथ ही लोगों की भाषा बदल जाती है। अब ललन सिंह है, कल को कुछ और कहते हैं, जब महागठबंधन के साथ रहते हैं, एनडीए के साथ आते हैं तो कुछ और कहने लगते हैं। किसकी बात माने ब्रह्मर्षि समाज?
अर्जुन का निशाना मछली के आंख पर था। अब उसको ये नहीं, उन्होंने ये नहीं देखा कि मछली के पास दाएं क्या है बाएं क्या है।
हम्म।
मेरा कहने का मतलब है कि ब्रह्मर्षि समाज का निशाना सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार के ऊपर होना चाहिए।
हम्म।
उनको जितना आप मजबूत करेंगे बिहार उतना ही मजबूत होगा। वो जितना कमजोर होंगे बिहार फिर से जंगल राज की ओर चला जाएगा। हमारा ये कहने का मतलब है। और ये चीज़ें यदि ब्रह्मर्षि समाज के लोग जानते हैं, 20-25 वर्षों से इसी धारा के साथ इसी दिशा में चल रहे थे, पिछली बार थोड़ा बहुत भटकाव हुआ है। हमारी पूरी कोशिश रहेगी, हमारे साथियों की पूरी कोशिश रहेगी, हमारे समाज के बाकी जो नेतागण हैं उनकी पूरी, पूरी कोशिश रहेगी कि ये बदनामी अगली बार ब्रह्मर्षि समाज के माथे न फूटे।
हम्म। उसमें केवल ब्रह्मर्षि समाज का ही दोष था नीतीश कुमार के कमजोर होने में।
नहीं नहीं, वो भी एक दोष था।
हम्म।
दो और दो मिलके चार बनते हैं,
हम्म।
तो अगर वो दो सुधर जाए तो दो जो बाकी बचेगा वो चार तो नहीं ना बनेगा।
25 की तैयारी अच्छे से हो गई है, अब लग रहा है कि 25 में कोई लड़ाई नहीं होगी।
नहीं, क्यों नहीं लड़ाई होगी? कौन बोलता है कि नहीं लड़ाई होगी? लड़ाई तो हर वक्त होती है, बिल्कुल लड़ाई है, क्यों नहीं लड़ाई है?
है लड़ाई, मानते हैं आप? हम्म।
विपक्ष है और पक्ष है, क्यों बना है पक्ष? अगर ये कोई बोलता है कि बिल्कुल लड़ाई नहीं है तो मेरा व्यक्तिगत मानना है कि वो आदमी वास्तविकता से मुँह चुरा। लड़ाई है, लेकिन हमें लड़ना है और वैसी ताकतों को परास्त करना है, उसको, उसको बुरी तरह से कुचलना है कि फिर वो सिर ना उठा सके।
हम्म। हम्म।
इतनी ताकत और हिम्मत पैदा करनी है हम लोगों को।
तो जद जदयू, बीजेपी, चिराग पासवान, मांझी जी, उपेंद्र कुशवाहा जी मिलकर मजबूत एनडीए में एकजुट हैं, या लगता है कि चुनाव आते आते कुछ बिखराव भी देखने को मिल सकता है?
क्यों नहीं एकजुट होंगे? जो भी इस देश में विकास को पसंद करेगा, जो भी इस राज्य में विकास की धारा को पसंद करेगा, वो एनडीए के साथ आएगा। वो चाहे उपेंद्र कुशवाहा जी हों, जीतन राम मांझी जी हों, चिराग पासवान जी हों, या जिनका भी आप नाम ले रहे हैं, और जो इस विकास की धारा के विपरीत विनाश की धारा के साथ चलना चाहते हैं, उनके लिए तो राष्ट्रीय जनता दल और उनके सहयोगी का दरवाज़ा खुला हुआ है, जाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो देखिए, nitishkumar का कोई विकल्प नहीं है, ऐसा कहना है इंजीनियर शम्भुनाथ सिन्हा जी का। अब राष्ट्रीय जनता दल पर हम बात कर रहे थे, लेकिन जनता दल यूनाइटेड का दामन इन्होंने थाम लिया है। इसके पहले भी nitishkumar के साथ लंबे अरसे तक काम किया, फिर उपेंद्र कुशवाहा के साथ, और अब एक बार फिर nitishkumar के साथ आ गए हैं। भूमिहार पॉलिटिक्स को लेकर भी हमने विस्तार से चर्चा की। आप इस पर क्या राय रखते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।